हाई फ्रेंड्स मैं हूँ चैताली आप सबको मेरे गार्डिन में स्वागत है आज मैं आपको दिखा रही हूँ मौर्निंग ग्लोरी की प्लैंट इसे इपोमा भी कहते है और इसकी और भी कई कलर है जैसे की रेड, वाइट, पिंक, ब्लू और ये पर्पल ये एक वाइन प्ल इन प्लैंट भी बना सकते है और घर की बाहर जो गेट होते है उस पर अप लगाएंगे तो गेट की शोभा बरा देती है बहुत सारे फ्लावरिंग आज हुई है और फ्रेंज इसे आप जहां भी रखेंगे ख्या रखेगा दिन की फूल सनलाइट इसे मिलती रहे क्योंकि ये सनलाइट पली प्लैंट है और दोपहर के बाद ये फ्लावरिंग मुचा जाते है ये देखिए ये फ्लावर कल हुए थे और आज बंद हो गये है और ये बहुती लो मेंटेनेंस प्लैंट है आप इसे गार्डेन सोय में लगा दीजिए ज़्यादा खाद की जरूरत नहीं होती है एक मुट्टी भर्मी कमपोस्ट या गोबर खाद महिने में एक बाद दीजिए तो इससे और कुछ नहीं चाहिए थोड़े सनलाट की ज़्यादा जरूरत है क्योंकि सनलाट में ही ये अच्छे तरीके से फ्लावरिंग करती है ये देखिए कितने सारे फ्लावरिंग हुई है और अभी सुबह की टाइम है देखिए आज थोड़ा क्लावड ही है तो सन क्लावड के पीछे है इसे सनलाट की बहुत ही जरूरत है तो फ्रेंस आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मुझे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा तैंक यू